दोस्तों ट्विटर ने हर एक पोस्ट के नीचे एक ऑप्शन दिया है कमेंट करने वाले यूजर्स के लिए, जिसका नाम है डाउनवोट। तो दोस्तों क्या है डाउनवोट और इसका क्या यूज है, किस पर्पस से जो है ट्विटर ने आपको ये प्रोवाइड करवाया है, तो आज की इस वीडियो हम इसी बारे में बात करने वाले हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं kamal kushwah और आप देख रहे हैं आपका अपना youtube channel Techlivekk। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम वेस्ट के आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपने अक्सर देखा होगा कि आप जब भी ट्विटर पर कोई फोटो या वीडियो या फिर कोई भी पोस्ट करते हैं तो उसके नीचे तीन ऑप्शन आते हैं। पहला आता है कमेंट करने के लिए, दूसरा आता है शेयर करने के लिए और तीसरा आता है लाइक करने के लिए। लेकिन दोस्तों अब आपको ट्विटर की पोस्ट के नीचे जो लोग कमेंट करते हैं उस कमेंट के नीचे आपको अब चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे, शेयर करने का, लाइक करने का और कमेंट करने का, और इसके लास्ट में जो है आपको कुछ इस तरह का एक ऑप्शन दिखेगा जिसका नाम है डाउनवोट। अब दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आखिर इसका यूज क्या है। तो दोस्तों होता क्या है कि कई सारी पोस्ट ऐसी होती हैं जो कि बड़े-बड़े पॉलिटिशियन, बड़े-बड़े न्यूज़ चैनल, बड़े-बड़े लोग, बड़े-बड़े सेलिब्रिटीज कोई भी पोस्ट करते हैं तो उसके नीचे जो है कई लोग ऐसी कमेंट्स करते हैं, ऐसी उसके नीचे जो है, अ, अपनी बात रखते हैं जो कि बहुत ही काम की होती है, बहुत ही ज़रूरी होती है और उस पर विचार करने की आवश्यकता होती है। लेकिन होता क्या है दोस्तों कि वो कमेंट जो है कई सारे और नए कमेंट आने की वजह से वो कमेंट नीचे दब जाती है और उसको जो है ऊपर नहीं ला पाता ट्विटर। तो इसी के लिए दोस्तों ये डाउनवोट ऑप्शन ट्विटर ने अपनी तरफ से ऐड किया है, जिस पर आप क्लिक करके ट्विटर को ये सुझाव दे सकते हैं कि भाई ये जो कमेंट है ये कुछ ज़रूरी चीज़ है, इसमें ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इस पर विचार किया जाना चाहिए और इस कमेंट को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाना चाहिए आपको। तो इस तरह से अपने यूजर्स का फीडबैक लेकर ट्विटर उस पोस्ट को ज़्यादा से ज़्यादा यानी कि उस कमेंट को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सजेस्ट करेगा और सबसे ज़्यादा उस व्यक्ति को सजेस्ट करेगा जिसकी पोस्ट पर दूसरे आदमी ने कमेंट किया है। तो इससे दोस्तों होगा क्या कि वो जो कमेंट है वो हाईलाइट होगा और सभी की नज़रों में जाएगा, उसी के साथ में जिसने पोस्ट किया है उसकी नज़रों में भी वो कमेंट जाएगा, जिससे कि उस व्यक्ति तक उस कमेंट करने वाले की ज़रूरी बात पहुंच सके और वो व्यक्ति उस पर अपनी प्रतिक्रिया दे सके। तो आशा है दोस्तों आप समझ गए होंगे कि आखिर इसका क्या यूज है और किस लिए, किस पर्पस से ट्विटर इसको जो है लॉन्च किया है। तो अगर दोस्तों आपका अब भी कोई सवाल है, कोई, अ, कमेंट है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर बताइएगा। अगर वीडियो पसंद आई प्लीज वीडियो को लाइक करिए, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास वाली घंटी के बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक आते रहें। तो दोस्तों मैं इसी तरह की टेक रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूँ। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, धन्यवाद।